इस question में क्या है, if s ratio u ratio v ratio w equal to kya 2 ratio 9 ratio 6 ratio 7 है, ठीक है, and s u v w का sum क्या दिया है, आपको 864 दिया है, then what is the value of s plus u plus w की आपको क्या करना value find करनी है, अब देकि इस question में कुछ नहीं है, सबसे पहले आपको जो ratio दिया है, इन सब का करिए addition, ठीक है, तो addition करेंगे तो क्या होगा, 9 में 2 जोड़ेंगे, तो कितना होगा, 11, 11 में का 7 जोड़ेंगे, तो कितना होगा, 18, 18 में का 6 जोड़ेंगे, तो कितना होगा, 24, तो 24 units आया, ठीक है, इसकी value कितनी है, मनलब कि इनके sum की value कितनी दिया, आपको 864 दिया, ठीक है, इसको करिए कि आप 6 से cancel करिए, तो 64 जा कितना हो तो 24 फिर 2 तो 4 ठीक है इसके बाद इसके बाद क्या होगा आपको 4 से करिए तो 4 बन जा ठीक है और 4 3 जा कितना हो तो 12 और 2 कहरी और 4 6 जा तो जो आपके 1 unit की value आई ना कितनी 1 unit की value वो कितनी है यह अपकी 36 आई ठीक है अब एक्छी देखे सम किसका पूछा है एस यू डवलू का पूछा है तो एस का ratio क्या है 2 है और यू को क्या 9 है और डवलू को क्या 7 है ठीक है तो इनका ratio को add करते हैं 2 प्लस 9 प्लस 7 तो कितना हो गया आपका 18 ठीक है तो 18 units की value आपको basically find करनी है तो into करिए क्या 36 का क्योंकि एक unit की value कितनी है 36 है ठीक है तो 86 है कितना ह 10 हो गया ठीक है और 3 एडिया कितना होता है 24 होता है ठीक है 2 कहरी हो गई 3 बंजा 3 प्लस 2 कितना हो गया 5 हो गया तो कि इनका सम कितना आ गया 846 जो आपका अंसर आएगा वो कितना आएगा 648 कि आएगा इस question का answer आएगा ओके दोस्तों एस प्लस यू प्लस डबलू का सम क्या आपका 648 होगा ओके दोस्तों